ओम्रिया जिले के मानपूर जन्पत के ग्राम पंचाय जलवार की दो बस या बिजली के लिए तरस रही है। आसदी के करीब साथ दशक के बाद भी लोग अंधेरे में कुजर बसर कर रहे हैं। बांधर गड़ के जंगा से लगे होने के कारण आय दिन जंगली जानवार भी जा चुकी है। फिर भी गाउ में बिजली नहीं पहुँच पा रही। देखें खास रिपोर्ट। वे न सिर्फ खेत में खड़ी फसल बरबाद करते हैं बलकि घरों में खुश कर इंसानों में हमले की घटना भी कर चुके हैं। आभी तक ग्रामिनों ने ग्राम पंच्रायत से लेकर जिला पंच्रायत वा अन्य सभी दफ्तरों में अपनी फर्यात लगाई। साल दर साल सिर आपर लाइट ही नहीं है सोहाक टोला और बकुलहायत साल से वहां निवाज कर रहे हैं अभी तक लाइट ही नहीं है वहांपर बच्छों के भविस्त में थोड़ी से रुकावड आ रही है क्योंकि लाइट नहीं तो बच्छे लोग कहां सी पढ़ेंगे और यह बांदोगर रिशोट टाइगर रिशोट भी है तो वहां पर जन्हानी भी हो चुकिए इसके पहले जंगली हाथी भी काफी परिशान करके रखे हैं कई ग्रामबाशी बोले भी कि जटके मशीन अगर हो जाए विवश्ता तो अच्छा है दीदी की लगवादे तो अभी तो ऐसा कुछ निए फिल हाला भी तुम्हें यहीं चाहूंगी कि मेरे गाउं में जहां चूटे हुए महले महां अभी लाइट करवादे साट से सतर वर्ष हो गए नहीं नहीं अधुदिध विवागवाले हाँ वह लेक banana इक बार गया थे इसके जाते हैं हम लोग लाइट के समीष्चा से आरहे हैं सर कि हम लोग खेती बारी करते हैं लेकिन हमारे खेती ऑर समय मिलता है कोई मतलब हमको फशिल भी नहीं मिलती है कुछिए वेवस्थान हमारी कोई सुप्धा जानवर को घर में घर में हम लोगों के मतलब कि जानवरों को खा भी जाते हैं को वहां हमारी सुन अब यह है कि यह सब लोग हम लोग अपने में समिलाइत करके सोचे कि हम तो अब गाउवालें से और से अधिकारी करमचारी से सबसे निवेदन कर चुके हैं लेकिन हमारी निवेदन को कोई नहीं सुनता है ति इसके लिए चलें कलेक्टर साहब के पास अपनी निवेदन सुन जाकर दूसरे गाउं में निर्फर रहना पड़ता है खासकर बारिश के मौसम में क्रामिनों को ज्यादा दिक्कतें आती हैं अंधेरा होने के कारण बांधव गड़ से लगे जंगली जेव जन्तु गाउं में खुश जाते हैं अभी तक कई बार क्रामिनों पर जान लेवा हम सामला भी हो चुका है सरपंच सरला सिंग ने बताया कि गाउं में दो महले हैं सत्तर साल बात भी वहां आज तक बिचली नहीं आ पाई बांधव गड़ के च्वलते जंगरी जानवरों का खत्रा बना रहता है प्योर्ज रिपोर्ट एम्पी नियूस उम्रिया